आज आपके साथ शेयर करूंगा कमाल की पॉपुलर एप्लीकेशन जहां पर आप लाइव स्ट्रीम तो कर ही सकते हैं, वीडियो चैटिंग भी कर सकते हैं। जिस एप्लीकेशन की मैं बात कर रहा हूं उसका नाम है Tango live streaming एप्लीकेशन। आपने कभी ना कभी इस एप्लीकेशन का नाम जरूर सुना होगा। प्ले स्टोर पर बिल्कुल फ्री में ये अवेलेबल है, आप इसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर ले चलता हूं और बताता हूं आपको कि कैसे आपको इसमें साइन इन करना है और कैसे आपको ये एप्लीकेशन यूज़ करनी है। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है ऋतिक, आप देख रहे हैं Silicon Knowledge. ज़्यादा देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। ओके दोस्तों, सबसे पहले आपको टैंगो एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर मैं एप्लीकेशन को बताने के लिए आपको वेबसाइट के थ्रू बता रहा हूँ, क्योंकि टैंगो एप्लीकेशन पर आप स्क्रीन वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, तो वहाँ पर रेस्ट्रिक्शन है। इसके लिए मैं यहाँ पर वेबसाइट को यूज़ कर रहा हूँ। लेकिन चिंता मत कीजिए, सारे फीचर्स वहाँ पर सेम ही हैं। तो सबसे पहले टैंगो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आपको साइन इन कर लेना है गूगल अकाउंट से। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी कर लिया है। उसके बाद जैसे आप टैंगो एप्लीकेशन के अंदर आते हैं तो यहाँ पर आप सिंपली देख सकते हैं कि यहाँ पर लोग live streaming कर रहे हैं। आप चाहें तो इनकी live streaming देख सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे यूजर्स live streaming करते ही रहते हैं। हालांकि दोपहर के वक्त कम लोग होते हैं, लेकिन जैसे जैसे शाम होती है तो लोग बढ़ते ही चले जाते हैं। तो यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग कंट्रीज को सेलेक्ट करके live streaming देख सकते हैं। आप चाहें तो किसी भी यूजर को फॉलो भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर live streaming चल रही है तो आप नीचे यहाँ पर देख सकते हैं प्लस का आइकन बना रहा है, यहाँ से आप इनको फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लाइव ब्रॉडकास्ट में इनको मैसेज भी सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर थ्री डॉट नजर आ जाएंगे, इस पर क्लिक करके आप कोई भी मैसेज यहाँ पर इनको सेंड कर सकते हैं। एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको फ्री गिफ्ट भी मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर वेबसाइट से दिख नहीं रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, आप जब एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पर आपको फ्री गिफ्ट्स देने का भी ऑप्शन मिलेगा। अब देखिए अभी हम लाइव के सेक्शन पर हैं। यहाँ पर आप अगर साइड पे क्लिक करेंगे फॉलोइंग्स पर तो यहाँ पर आपको वो यूजर्स दिखाएंगे जिनको आपने फॉलो किया है। जैसे मैंने अभी इनको फॉलो किया था तो यहाँ पर इनका अकाउंट मुझे शो हो रहा है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि आप कैसे live streaming कर सकते हैं। तो बीच में यहाँ पर आपको वीडियो का आइकन मिल रहा होगा, इस पर आप जैसे ही टैप करोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सेटअप your broadcast. यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें फिल करनी होगी और यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट करके अपलोड करनी पड़ेगी। तो आप प्रोफाइल पर क्लिक करके यहाँ से पिक्चर को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर नीचे कुछ भी टाइटल डाल सकते हैं। नीचे यहाँ पर कैमरा का ऑप्शन है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं आपको किस कैमरे से लाइव जाना है, फ्रंट कैमरे से या फिर बैक कैमरे से। नीचे यहाँ पर माइक का ऑप्शन है, इसको आप सेट कर लीजिएगा। उसके नीचे यहाँ पर कैमरा का ऑप्शन आपको मिलता है, इसको आप ऑन कर दीजिए। और नीचे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं, पहला है पब्लिक लाइव स्ट्रीम और सेकंड है प्रीमियम लाइव स्ट्रीम। जैसे आप पब्लिक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी live streaming शुरू हो जाएगी। यहाँ पर नीचे आपको कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि यहाँ से आप पॉज कर सकते हैं लाइव स्ट्रीम, आप अपनी लाइव स्ट्रीम में कैमरा ऑफ कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं और यहाँ पर साथ ही साथ माइक्रोफोन को भी ऑन या ऑफ कर सकते हैं।
देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस नहीं दिख रहे होंगे, वो आपको एप्लीकेशन के अंदर दिखेंगे, तो जब आप उसको इंस्टॉल करोगे तो आप आराम से देख सकोगे। यहाँ पर अगर लाइव स्ट्रीम आपको ऑफ करनी है, यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पर क्रॉस का निशान है, इस पर क्लिक करके आप एंड पर क्लिक कर दीजिए, आपकी लाइव स्ट्रीम बंद हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी Tango live streaming एप्लीकेशन, जहां पर आप live streaming भी कर सकते हैं और वीडियो चैटिंग भी कर सकते हैं। अब वीडियो चैटिंग का मैंने इसमें इसलिए नहीं बताया क्योंकि वो एप्लीकेशन में ऑप्शन है। स्क्रीन वीडियो रिकॉर्ड ना करने की वजह से मैं आपको वो ऑप्शन दिखा नहीं पाऊंगा, लेकिन जैसे ही आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको वो ऑप्शन मिल जाएगा।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में एक नई एप्लीकेशन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.